नमेश्टार, आजाद सिपाई में आपका स्वागत है, मैं हूँ जुई से आज हम आपको देश की कोईला राजधानी, धनबात के बाग मारा विधान सवा के चिटाही में बने श्री राम राज मंदिर में ले चलते हैं जो की खासा लोगप्रिय हो गया है जारकर वासियों के अलावा या श्रधालू देश के अन्य राज़े से भी भगवान राम के दर्शब के लिए आ रहे हैं इस मंदिर की सुंदर्ता और भविता देखते ही बनती है प्रस्तुत है आजाद सिपाही के धनबाग जिला ब्यूरो हेड मनोज मिश्र की खास रुपोत अभूत पुर्व वालौकिक है चिटाही का श्री राम राज मंदिर अयोध्या में भले ही अभी राम मंदिर बनने में समय है लेकिन जाकर वासियों के लिए भगवान श्री राम के दर्शन के लिए श्री राम राज मंदिर दो साल पहले ही बन गया भाजपा के बाग मारा विधायक धुलो बहतों ने अपने निर्वाशन शेत्र में श्री राम का भव्य मंदिर बनवाया है इधाय के पैत्रिक गउं चिटाही स्थित रामराज मंदिर में आध्यात्म की अविरल धारा लगतार बह रही है मंदिर प्रांगर में देवी देवताओं के समंख्ष कोई दंडवर्थ कर रहा है तो कोई यागगार के लिए सेलफी ले रहा है कोई मंदिर की कलाकृतियों को निहार रहा था धनवाग जिला मुख्याले से लगबग 25 किलोमेटर दक्षिन में बागमारा विधान सवा के टुटो परचायत अंतरगत चुटाही गाव पिछले दो साथ से अभूत पुरुवा अलोकिक श्री रामराज मंदिर के लिए जार्खन सवित पुरे भारत में चर्चा का केंद्र बन गया है मंदिर में स्थापित मूर्तिया, बाग बगीचे, दो तल्ला विवाह मंड़ा, बोडिंग और गार्डन सहित अन्य चीजे देखने लायक है बागमारा भाजपा विधायक धुलू मैतो की यतृती मील का पत्थर सावित हो गया है चुटाही गाओ वासी डिवम विधायक धुलू मैतो समर्थक कारिकरताओं के सहयोग से निर्मित इस मंदिर की लागत दो दश्मलों पांच करोड से अधिक बताई जा रही है बागमारा प्रखंट के तुम्डू पंचायत अंतरगत चुटाही गाओं में खोदी नदी के थट पर अवस्तित श्री रामराज मंदिर की भविता दर्शनिय है प्रभू श्री राम के दर्बार, शेव पारवती वर राधा क्रश्न, हनुमान जी, श्री गनेश की प्रतिमाओं की शोभा अलौकिक है वही श्री रामराज मंदिर के निर्मान होने से यहां के स्थानी लोगों की तक्दीर सही दिशा और दशा दोनों ही बदनती जा रही है हजारों लोगों को मंदिर के निर्मान हो जाने से रोजगार मिल रहा है सब्ता के प्रतेक रविवार को यहां सैलानियों की भीड देखी जा रही है आस्था के इस रामराज मंदिर में शद्धालो का कारवारोजाना पहुँच रहा है मंदिर प्रांगर में पूजा अर्चना करने आये शद्धालो ने कहा कि मंदिर तो बन गया लेकिन इसका विकास होना चाहिए छारखण सरकार को इसके विकास पर ध्यान देना चाहिए राज ये वक केंदर सरकार को इसे परियटक स्थल के रूप में खोशिट करना चाहिए ताकि इसकी पहचान देश-विदेश में बन सके 220 फीट लंबा, 150 फीट चोड़ा और लगभग 2 एकर वर्ग के छेत्रफल में बना है मंदिर प्राकृतिक सौंदरी के बीच, चिटाही गाउं में बना रामराज मंदिर दो एकर से भी जादा वर्ग के शेत्रफल में बना हुआ है 220 फीट लंबा और 150 फीट चोड़ा शेत्रफल में बने इस मंदिर के सुंदरता और भव्यता देखते ही बनती है मंदिर में राइस्थान के मकराना के खादानों से बहतर किस्म के संद्मर्मर के पत्थर लगाए गए है जो इसे और भी खुबसूरत बनाती है या एक कार्पनिक मंदिर है जिसे आंद्र प्रदेश के रहने वाले पी गोपाल राव ने बनाया है इस मंदिर की सुंदर्ता और भवतार चर्चे में है मंदिर में भगवान राम के अलावा माता सीता, लक्षमन और हनुमान, भगवान शिर्व, गनेश, पार्वती और राधा गृष्ण की प्रतिमा स्थापित की गई है शद्धालू यहां देश के अन्य राजियों से भी भगवान राम के दर्शन के लिए आ रहे हैं इसे चिटाही धाम के नाम से भी जाना जाता है इस मंदिर को बनाने में लगभग दो वर्षों का समय लगा है जिसमें प्रति दिन 150 के लगभग मजदूर काम किये हैं मंदिर बनाने की कुल आगत लगभग 2.5 करोर है मंदिर प्रान प्रतिष्ठा को लेकर 5 फर्वरी से 13 फर्वरी 2019 तक 9 दिवसिय नवकुंडात्मक श्री चंटी महायके का आयोजन किया गया था भव शोभा यात्रा निकाली गए है यात्रा में हाथी, घोड़ा, पूट, आकर्शक के केत्र रहे थे काशी सुमेरु पीट के पीठाधीश, शंकराचारे स्वामी नरेद्रानंद जी सरसती द्वारा आध्यात्मिक प्रवचन दिया गया रामराज मंदिर को लेकर जार्खन के मानपटल पर चर्चित बागमारा के चिटाही गाओं में प्रवुष्री राम की जैजैकार हो रही है 13-21 फरवरी 2021 तक श्री रामराज मंदिर की दूसरी वर्षगाट मनाने की तयारी जोरो पर है इस मंदिर में श्री विष्णू महायगे का आयोजन होगा कलश यात्रा के साथ महुच्छव का शुभारंग होगा जिसमें आस्था वज्जन से लाग उमड़ेगा कलश यात्रा में चार शाथ लगाने के लिए छांकिया निकाली जाएंगी कई जार्खर सांस्कृतिक का दिदार किया जाएगा केरल, तमिल नाटू, महाराश्ट्रे, उत्तर प्रदेश, वश्चिम बंगाल राज्यों से आकर्शम छांकी कलश यात्रा का शोभा बढ़ाएगा सांस्कृतिक कारिक्रमों का भी आयोजन होगा 14 फरवरी को बंगला यात्रा, 15 फरवरी को जागरन, 16 फरवरी को कवी सम्मेलन का आयोजन होगा डॉक्टर कुमार विश्वास मुंबई के हास से कवी दिनेश बाबरा कवी सम्मेलन में शिर्कत करेंगे 20 फरवरी को भोच्पुरी गायक कलाकार, खेसारी लाल यादव समा बांधेंगे कलश यात्रा के दोरान राइस्थान की हिंदुजा बैंट की धूम रहेगी इसके साथ 40 उट और 11 घोडे यात्रा में शामिल होंगे साथ ही 100 फीट का भगवा धजा रोहन किया जाएगा जो मुख्य आकर्शन होगा मंदिर के बाहर शद्धालों की सुविधा के लिए पंडाल बाहर में मेला लगाने के तयारी जोरों पर है जहां विभिन्य प्रकार के खेल तमाशा का लोग आनद उठाते नजर आएंगे खान बान की दुकानों के अलावा घरली उप्योग में आने वाली लोहे की समान सहित कई दुकाने सजेंगी 13 फर्वरी को निकलेगी भव्य कलश सहित शोभा यात्रा आकर्शर के कई केदर होंगे शुरी रामराज मं Denmark चिताही द्हाम में आयोजित विष्णो महाःके को लेकर 13 फर्वरी को भवे कलश सह शोभा यात्रा निकलेगी शोभा यात्रा में आकर्शर के कई केदर होंगे उप्युक्त बाते बुद्वार को मंदिर परिसर में आयोजित प्रेसवार्था को संभोधित करते हुए महायग्य के मुखी अलजमान सम्विधायक धुलू महतों ने कही उन्होंने कहा कि 13 से 21 तक यग्य 9 दिन तक होंगे सांस्वितिक कारिग्रम का आयोजित होगा 19 को पूरी मट के शंक्राचारे रहेंगे लाखोष रधालों के बीच रोजाना अलग-अलग प्रसाद का अवित्रिन किया जाएगा प्रेस कॉन्फरेंस पे मुखी अजमान विधायक धुलू महतों ने पत्रकारों से कहा कि कलश यात्रा रामराज मंदिर चिटाही धां से 13 फरवरी 2021 को दामोदर नदी मर्क चुप हाट तक जाएगी जिसमें देशवर के संस्कृति की च्छा की मुख्य आकर्शित होगा हेलिकॉप्टर से पुष्प वर्षा दामोदर से रामराज मंदिर तक सधालू के उपर की जाएगी 15 किलोमीटर की यात्रा में 21,000 कलश शामिल होंगे 15,000 ध्वश श्री राम पता का शामिल होंगे 100 फीट का भगवर ध्वज जार्थर के पूर्व मंत्री बावुला उमरांडी के द्वारा ध्वज का ध्वजा रोहन होगा भव्य कलश श्यात्रा में लाखों लोग शामिल होंगे इधायक भुलू मैतो ने कहा कलश श्यात्रा में शामिल होकर अपने आपको सौभा के शाली बनाए जो कलपना जो हमारे पूर्वज ने देखा है उसे पूरा करने का समय आ गया पूरा देश रामय होगा भीड को नियंद्रित करने के लिए जिला कमेटी प्रशासित की मौजूदगी होगी आजाद सिपाही में आज के लिए इतना ही बागी खबरों के लिए जुड़े रहे आजाद सिपाही के साथ और हमारे इस यूट्यव चैनल को ज़रू सब्सक्राइब करें साथ ही हमारे फेस्बुक पेश को भी लाइक करें धन्यवाद